हेलो गाईज, मैं हूँ अमिद, हमारी गाडियों में जो बैटरीज यूज होती है, वो लेड ऐसिड बैटरीज होती है, जो कि कुछ इस तरीके की दिखती है, और भाई इनके अंदर काफी वेट भी होता है, तो आज हम लोग इन बैटरीज को खोलेंगे, और देखें कि इनक को निकालने की कोशिश करेंगे, जो कि बहुत इंटरस्टिंग पार्ट है, जो लेड मेटल है, जिसको की सीसा भी बोलते है हिंदी में, तो वो किस तरीके के दिखता है, क्या उसको निकालना पॉसिबल हो पाएगा, तो ये तो करने के बाद में पता लएगा, तो फट आफ दोस्तों ये जो बैटरीज है, इनके अंदर लिक्विड होता है, जो कि सल्फ्यूरी के ऐसीड होता है, देखो, अब आस सुनी आपको, तो जो है, हमको सबसे पहले तो इसका एसिड निकालना पड़ेगा, और भाई, यहाँ पर आप लोग देखें कि इसके अंदर छे सेल् वो दो वोल्ट का होता है, तो टोटल ट्वेल वोल्ट की बैटरी हो गई, और यहाँ पर देखो, आपको ये लिक्विड भी दिखेगा, ये एसिड है, तो सबसे पहले भाई, इसको सेफली कलेक करना जरूरी है, मैंने गलब्स भी पहने हैं, देखना, यह आ गया भाई, ए एसिड, ये कॉंसेंट्रेट नहीं है, डाइलूट है, लगभग 25-30% इसमें एसिड होता है, बाकी पानी होता है, और भाई, अब जो है, मुझे लगता है, सारा एसिड हमने इसका निकाल लिया, देखो, ये सल्फिरिक एसिड है, डाइलूट, और दोस्तों, यहाँ पर एक एंगल ग्राइंडर का ही यूज करना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत तब चीज है, और भाई, ये जो पाउचेस हैं, यहाँ पर आपके सामने, बाहर आज चुके हैं, देखो, ये होता है लेड बैटरी के अंदर, और भाई, ये बहुत भारी है, इसमें वेट काफी सारे के सारे सेल्स को खाली कर लिए, अब इस बैटरी में देखो, कुछ भी नहीं बचाया, वेट भी खतम हो गया, तो यहाँ पर है भाई, सारा राज हालत देखो एक बार यार, इस सीज के लिए एक लाइक तो जरू से बनता है, बहुत मैनत लगी है इस सीज में, और यहा है लेड, लेकिन अभी देखो, यह कुछ मेटल जैसा नहीं दिख रहा है, तो हम जो है सबसे पहले तो इसके अंदर जो एसिड है, उसको खतम करेंगे, उसके लिए बेकिंग सोडा का यूज करेंगे, और बेकिंग सोडा को डालेंगे भाई, पानी में, तो भाई, आज है दूसरा दिन, और हमारी जो लेड की प्लेट्स हैं, वो है यहाँ पर, मैंने इनको निकाल लिया है बेकिंग सोडा सोलुशन से, यह जो है एकदम नूट्रलाइज हो चुकी है, इनका जो एसिड है, वो खतम हो चुका है, लेकिन एक चीज है कि यह जो प् होता है, तो अब इसमें से लेड मेटल निकालने की बारी है, तो चलो, आज हो, तो भाई, हम लोग जो है, एक इस तरीकी की गैस टॉर्च का यूज करेंगे, इसको गरम करने के लिए, तो आपको दिखाते हैं कि क्या होता है, और देखो भाई, यह जो है नीचे गिरने देखो सिरफ इस गैस टॉर्च से यह जो है पिघले जा रहा है, तो भाई, इसके अंदर मैंने तीन प्लेट सो गरम किया है, तो देखने कि तीन प्लेट में कुछ मेटल निकलता है या नहीं, और यहां पर भाई, आपके सामने आ गया है यह लेड मेटल, देखो इसको, और भाई साम, फाइनली जो लेड है, वो तो हमारी बैटरी में से हम निकाल चुके हैं, सिरफ तीन प्लेट में इत्ता से लेड निकला है, बट मुझे लगता है कि इसमें और लेड निकलेगा, हम इसको अच्छे से गरम नहीं कर बारे, तो इसको भट्टी में गरम करते हैं, औ यह जो है एक लिमिट तक ही गरम किया हुआ है, तो भाई, अब देखते हैं कि हम इससे लेड मेटल को निकाल पाते हैं या नहीं, और देखो इस फ्यूम्स की बात कर रहा था मैं, जो इसमें धुआ निकल रही है न, और यार यह तो साथ में कच्रा आ गया, इसको धीरे धी थी, उसे जादा निकल गया इसमें, देखो, इसको थोड़ा जम जाने देते हैं, और बाकी लेड को इस इंट में निकाल लेते हैं, तो भाई साब, आपके सामने जो लेड मेटल है, वो यहाँ पर आ गया है, और इसके अंदर मेरे हिसाब से अब सिरफ कच्रा रह गया है, बिलकुल, और यार, यह इंट में किस तरीके से पैक हो गया है, तो भाई, फाइनली, दो दिन की मेहनत के बाद में, लेड मेटल हमारे हाथ में आ चुका है, और जो सबसे पहली चीज है, वो है भाई, इसका वेट यह बहुत जादा भारी है, क्योंकि लेड की जो डेंसिट तो इसको जो है, रिफाइन करने के लिए, मैं इसको इस पैन में डाल रहा हूँ, गैस स्टोल को ओन करते हैं, इस में से सारा कच्रा निकाल लिया, और अब एक काम करते हैं, इसको थोड़ा और हीट करते हैं, और इस कटोरी के अंदर डालते हैं, ताकि यह इसमें सेट हो जाए, और गाइज फाइनली यहाँ पर है देखो लेड मेटल, इसके उपर जो थोड़ा कच्रा है, वो और हटा लेते हैं, और भाई साब, आखिरकार इतनी जादा मेहनत के बाद में, इतना जादा टाइम देने के बाद में, जो लेड मेटल है, वो हमारे पास में यहाँ पर आ चुका है, और अब भी देखो यह लिक्विड फॉर्म में है, देखो हिल रहा है, तो इसको सॉलिडिफाई होने देते हैं, और इसमें क्लीन बनता है एकदम से, जैसे मिरर होता है न, यार यह मस्त चीज है यार, सीरियसली, तो एक काम करते हैं, पहले तो इसको ठंडा कर लेते हैं, और आप लोग देखी सकते होगी, यह कितना ज़्यादा गरम है, और भाई लगभख दस मिनट इसको ठंडा होने के बाद में, अब हम पानी को निकाल सकते हैं, और फाइनली जो हमारा लेड मेटल है, वो भाई सीधा मेरे हाथ में ही आ गया है, और यार, कितनी मेहनत करें इसको निकालने में, और देखो, कितना बड़ी है शेफ में यह बना है, यार, मज़ा आ गया, और यह बहुत हैवी है, यही तो भाई, मशीन हो चुके, जीरो, इसको रखता हूँ इस पे, और छोडने से पीस का जो वजन है, वो 781 ग्राम दिखा रहा है, देखो यार, 781 ग्राम इतना सा टुकड़ा है, लेड का, और भाई, फाइनली जो मेटल है, वो हमने बैटरी में से निकाल लिया है, कहीं से ख कुछ भी ट्राया मत करना, क्योंकि जो लेड है, वो टॉक्सिक होता है, ऐसे मेटल फोम में इतना नहीं होता, बट ये बॉडी के अंदर नहीं जाना चाहिए, वेपर फोम में, या कैसे भी करके, तो अगर आपको आया इस वीडियो में मज़ा, तो लाइक जरू से कर देना चैनल को सब्स्राइब कर लीजिए, ऐसी और मस्त मस्त वीडियो के लिए, तो चलो फिर मिलते हैं एक लिए वीडियो में दब तक के लिए, नमस्कार, भाई, प्लीज वो लाइक का बटन दबादो, बहुत मेहनत लग गई इसको निकालने में, इतना सा टुकड़ा है, प्रा उलो़ायए canigas, दो एकि रिए भाईक का लाईक काई